नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। बात करने वाले हैं INDIAN ENERGY EXCHANGE के बारे में। दोस्तों अक्सर लोग पूछते रहते हैं कि कोई ऐसी कंपनी काश हमें मिल जाए जो लॉन्ग टर्म के अंदर हम लोगों को करोड़पति बनाने का दम रखती हो। देखिए, मैं इस कंपनी के बारे में आपको बताने की कोशिश करता हूं। फिलहाल में क्या है कि लगभग 309 रुपये के आसपास स्टॉक्स आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। आज के दिन आपने अच्छी खासी चाल इसके अंदर देखी है। तो अगर बात करें पिछले 6 महीने के अंदर किस तरीके की चाल हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है, तो लगभग 190 रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हम लोगों को दिखाई दे रहा था। वहां से लेकर अब तक पॉजिटिव रुझान हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है। इसी तरीके से दोस्तों अगर मैं बात करूं लॉन्ग टर्म की, तो ज़्यादा पुरानी ये कंपनी है नहीं। लगभग 156 रुपये के आसपास इसका प्राइस आपने देखा 2017 के अंदर। तब से लेकर अब तक अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है और कह सकते हैं कि मल्टीपल रिटर्न भी हमारे इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। तो शुरुआत अच्छी है, लगभग 2017 से अब तक का जो इनिंग्स हमें इस कंपनी के अंदर दिखाई दे रही है, कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं आगे आने वाले दिनों के अंदर कुछ ना कुछ धमाका हमें कंपनी के अंदर देखने को जरूर मिल सकता है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि इस समय जो भी पावर से रिलेटेड कंपनियां हैं, जो भी इलेक्ट्रिक से रिलेटेड कंपनी है, उनके अंदर हम लोगों को मल्टीपल पैसा बनता हुआ नजर आ रहा है। अगर मैं बात करूं इस कंपनी की, तो आपने देखा कि जिस तरीके से 116 रुपये तक के चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिले हैं कोरोना वायरस के टाइम में, वहां से लेकर अब तक अच्छा खासा उछाल भी हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है। और अगर दिन की मूवमेंट की भी बात करते हैं तो आपको अच्छी खासी चाल, अच्छा खासा रुझान अब तक देखने को मिल रहा है। तो अगर आज ही की बात करें तो लगभग 37.43% के आसपास डिलीवरी इसके अंदर उठती हुई नजर आ रही है। बहुत ही शानदार कंपनी का प्रॉस्पेक्टस हम लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए, जिस तरीके से खबरें कभी कभी बाजार के अंदर आती हैं तो कहीं ना कहीं हम लोगों को अच्छा खासा मोमेंटम भी देखने को मिलता है। तो ये चीज़ थोड़ी सी आप ऑब्जर्व करके चल सकते हैं कि न्यूज़ के रिएक्ट पे काफ़ी सारे स्टॉक्स हम लोगों को ट्रेड करते हुए नजर आते हैं। बट आपको सिर्फ समझना है लॉन्ग टर्म के बारे में। देखिए, कंपनी के अगर फंडामेंटल्स मजबूत हैं, कंपनी की अगर आपको जो है उसकी बेसिक्स जो है बैकबोन मजबूत दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं लंबे समय में आपको करोड़पति बनाने का दम रखती है। अब अगर दोस्तों मैं कंपनी के बेसिक्स के बारे में जानने की कोशिश करूं तो कंपनी ने अभी हाल फिलहाल में लगभग जनवरी के महीने में डिविडेंड दिया था लगभग 2.50 रुपये पर शेयर के हिसाब से। तो कंपनी अच्छी खासी है, डिविडेंड भी ये कंपनी हम लोगों को लगातार प्रोवाइड कराती रहती है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि लॉन्ग टर्म के अंदर किस तरह की कंपनी दिखाई दे रही है। देखिए, डेली डेली stock market के अंदर आना, ट्रेड करना, इन सारी चीज़ों को अवॉइड करना शुरू कर दीजिए। देखिए, इन चीज़ों से कुछ नहीं होने वाला है, मैं आपको बता रहा हूँ। कहीं ना कहीं पैसा जो हम लोगों को बनता है वो बनता है लंबे समय में। जब आप छोड़ेंगे तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा रिटर्न आपके बनते हैं। ये एक मात्र भ्रम है जिस तरीके से लोग इंट्राडे के अंदर आते हैं और एक दिन के अंदर ही आप जो है अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं। 2 दिन कमाएंगे, 10 दिन कमाएंगे, 5 दिन कमाएंगे, एक महीना कमाएंगे, फिर उसके बाद में कभी ना कभी जब आपको नुकसान होगा तब आप जो है डिप्रेस हो जाएंगे। फिर कभी फ़ायदा होगा, कभी नुकसान होगा, अप एंड डाउन आपको जो है देखने को मिलता ही रहेगा। आप 5 साल बाद अपने आप को उठाकर देखेंगे तो देखेंगे कि आपको जो है मुश्किल से 5% पॉजिटिव मिलेगा, या फिर हो सकता है कि आपको 90% नेगेटिव जो है आपको वहाँ से देखने को मिलेगा। तो ये सारा झमेला जो है आपको लॉन्ग टर्म के अंदर जो है नहीं देखने को मिलने वाला है। फिलहाल में अगर आप लॉन्ग टर्म के अंदर शेयर छोड़ते हैं तो आपको रोज़ रोज़ डीमेट अकाउंट देखने की भी आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है।
देखिए डेली के डेली डीमेट अकाउंट आप देखेंगे, शेयर कहाँ चल रहा है, यहाँ चल रहा है, वहाँ चल रहा है। आपको सिर्फ कंपनी के फंडामेंटल्स को एनालिसिस करना है और जुट जाना है, उसके अंदर खरीदारी करनी है, वो भी बहुत ही कम लिमिटेड खरीदारी आपको उसके अंदर करनी है और देखना है कि स्टॉक्स के अंदर सिर्फ गिरावट आपको देखने को मिलती है तभी इसके अंदर जो है अच्छी खासी खरीदारी आपको जो है करनी है। देखिए शेयर से संबंधित आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है, जरूरी नहीं है आपको जो है डीमेट अकाउंट के अंदर ही जाकर आपको सारी चीज़ें चेक की जाएँ। आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं जब मार्केट बंद हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। बट अगर जो है सारी इन्फॉर्मेशन आपको गूगल पे मिल जाती है, यूट्यूब पे दुनिया भर के जो है वीडियोज़ आपको मिल जाती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से कोई भी खरीदारी आप करना चाहते हैं तो सिर्फ सोचना है सिर्फ लॉन्ग टर्म के अंदर। तो अगर मैं बात करूँ इस कंपनी की तो 9,304 करोड़ से ज़्यादा का मार्केट कैप दिखाई दे रहा है, मार्केट में वैल्यू दिखाई दे रही है। जो सबसे पॉजिटिव बात दिखाई दे रही है, देखिए डिविडेंड यील्ड काफ़ी शानदार है, कंपनी के ऊपर इस समय कर्जा नहीं है। कैश की बात करते हैं तो लगभग 27 करोड़ से ज़्यादा कंपनी के ऊपर कैश भी दिखाई दे रहा है। अर्निंग पर शेयर भी हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से दोस्तों अगर मैं बात करूँ चार्ट की तो देखिए चार्ट में आपको जो है अब तक जो पिछला साल हुआ है काफ़ी शानदार लेवल देखने को मिले हैं। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ वैल्यूएशन चार्ट की तो इसके अंदर भी हम लोगों को काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। अब अगर बात करें सेल्स की तो देखिए सेल्स के अंदर लगातार उछाल देखने को मिला है, प्रॉफिट के अंदर लगातार उछाल देखने को मिला है, रिटर्न ऑन इक्विटी पॉजिटिव दिखाई दे रही है, आरओसी की बात करें तो ये भी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो आपको चाहिए कुछ नहीं, आपको सिर्फ सही एनालिसिस करना है और उसके बाद में जुट जाना है खरीदारी के लिए। तो देखिए अगर मैं बात करूँ सेल्स की तो 12% से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल रही है पिछले 5 सालों के दौरान। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ पिछले जो 3 साल हुए हैं लगभग 8.5% से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है और जो बीता हुआ साल है लगभग 1% से ज़्यादा की तेज़ी उसके अंदर भी हम लोगों को देखने को मिली है। इसी तरीके से दोस्तों अगर मैं बात करूँ मुनाफे की तो देखिए कंपनी का मुनाफा लगातार जो है बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पिछले एक साल में लगभग 7% से ज़्यादा की तेज़ी, 3 साल में 16% से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है और अगर पिछले 5 साल का मोमेंटम निकालने की कोशिश करेंगे तो लगभग 14-14.5% के आसपास पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ रिटर्न ऑन इक्विटी की तो इसके अंदर जरूर आपको फेरबदल देखने को मिला है, बट ओवरऑल देखें तो भी आपको पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है। रिटर्न आरओसी की बात करते हैं तो इसके अंदर भी 5 साल, 3 साल और 1 साल के दौरान आप लोगों को मजबूत सेंटीमेंट्स दिखाई दे रहे हैं। अब दोस्तों जो मजबूत पक्ष है कंपनी का वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स। देखिए मैं बात करने वाला हूं इसके अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग के बारे में। तो फिलहाल में क्या है कि कंपनी के अंदर प्रमोटर्स शून्य हैं। कंपनी को चला कौन रहा है? देखिए घरेलू निवेशक इस कंपनी को चला रहे हैं, विदेशी निवेशक इस कंपनी को चला रहे हैं और पब्लिक की होल्डिंग यानी कि 33.76% के आसपास पब्लिक की होल्डिंग है। और अगर डीआईएस की बात करें तो लगभग 36.62% के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। एफआईएस की बात करते हैं तो 29.62% के आसपास इनकी होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। अब अगर देखें तो company quarter on quarter basis पे किस तरीके की दिखाई दे रही है। देखिए मैं बात करता हूं दिसंबर 2019 से, यानी कि जो अभी हाल फिलहाल में नतीजे डिक्लेयर हुए थे दिसंबर 2020 में, उससे ठीक एक साल पहले यानी कि 59 करोड़ के आसपास आपको नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रही थी। उसके बाद में 69 करोड़, उसके बाद 66 करोड़, 70 करोड़ और अब 85 करोड़ से ऊपर ही आपको पहुंचती हुई नजर आ रही है। तो कह सकते हैं कि नेट सेल्स के अंदर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हम लोगों को अब तक गजब का मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिला है। अब अगर बात करें मुनाफे की तो देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 42 करोड़ से 47 करोड़, उसके बाद 42 करोड़, फिर 46 करोड़, फिर वापस 60 करोड़। तो कह सकते हैं कि पिछले कई क्वार्टर से लगातार इसके अंदर हम लोगों को जो रुझान देखने को मिल रहा है वो ऊपर की तरफ ही देखने को मिल रहा है। अब अगर जानने की कोशिश करें कि साल दर साल में कंपनी किस तरीके की है, तो अगर मैं लगभग 2016 की बात करूं तो 175 करोड़ के आसपास आपको नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रही थी। वहां से 198 करोड़, 230 करोड़, 254 करोड़, 257 करोड़। तो कहने का मतलब ये कि सेल्स लगातार 2016 से अब तक बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो उम्मीद कर सकते हैं कि आगे भी प्रोग्रेस देखने को मिलेगी। इसी तरीके से दोस्तों अगर मैं बात करूं मुनाफे की, तो 100 करोड़ से 113 करोड़ पहुंचा, उसके बाद में 131 करोड़, वापस से 165 करोड़, उसके बाद 177 करोड़ से भी ऊपर जो है हम लोगों को मुनाफा दिखाई दे रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि लाजवाब ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है सिर्फ लॉन्ग टर्म के अंदर। तो आपको ये सारी चीज़ें जो है थोड़ी सी एनालिसिस कर लेनी चाहिए। और अगर देखें तो कंपनी हम लोगों को डिविडेंड भी दे रही है। देखिए 2020 के अंदर 250% का डिविडेंड दिया था। उससे पहले देखें तो 2018 के अंदर भी ये कंपनी हम लोगों को डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आई है। तो बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। लॉन्ग टर्म के अंदर अच्छे खासे रिटर्न जो है आपके जरूर बनने वाले हैं। बस इसके अंदर आपको सिर्फ एक ही काम करना है, खरीदो और भूल जाओ। दोस्तों साथ में एक चीज़ का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि काफ़ी सारी जो कंपनियां हैं जिनके अंदर आप डीमैट अकाउंट ओपन कराए हुए हैं वो लॉन्ग टर्म के अंदर यानी कि डिलीवरी में आपसे ब्रोकरेज चार्ज लेते रहते हैं। तो कम से कम ऐसी कंपनियों को अवॉइड कीजिएगा और ऐसी कंपनियों में आप अपने डीमैट अकाउंट ओपन कराइएगा जो लॉन्ग टर्म के अंदर यानी कि डिलीवरी में किसी भी तरीके का कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लेते हो। तो यहाँ पे UPSTOX कंपनी ऐसी ही हम लोगों को दिखाई दे रही है और फिलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर भी चल रहा है, फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो रहा है, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है और लॉन्ग टर्म में डिलीवरी भी फ्री है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है अगर किसी को डीमैट अकाउंट ओपन कराना है तो। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.